Alla Understand is Hello Everyone! This is दिलसाद and welcome back to our channel. So, आधका इस वीडियो एक अन्बॉक्सिं वीडियो होने वाला है किस चीज़ का मैं अन्बोक्स करने वाला हूँ और आपने थमनेड को देखकर जाने गए होंगे किस चीज़ का मैं ऐसमें अन्बोक्स करने वाला हूँ तो basically इसमें मैं unbox करने वाला हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पर HP का laptop जो मैंने purchase किया है इसी को unbox करके मैं आपको देखाने वाला हूँ इसमें क्या-क्या configuration है इसकी build quality कैसा है इसका look कैसा है यह performance किस तरह के देती है सभी आपको मैं इसको unbox करके अभी मैं आपको test करके देखाने वाला हूँ तो यह basically HP का 14S FQ1089 AU laptop है मैं इसको जो भी newly launch हुआ है January 2022 में तो इसी का unbox करके मैं आपको देखाने वाला हूँ तो आप इस वीडियो को last तक जरूर देखें अगर से आपका buzzard 42-45 के बीच है तो यह आपके लिए worth it होगा की नहीं और इसमें आप क्या-क्या काम कर सकते हैं मैंने किस काम के लिया है और भी इसमें बताने वाला हूँ किस कंड रहती है थी mm यह ये जानने के लिए 2 कि पwi झाने के लिए तुछ लुड़ जाएं तभी आपको विदम चानल से जूड जब आं तो चलिए इसको मैं तो इसक लिए मैं यहां से कने के लिए यहां करने के लिए अग कॉलिए आपको दखा मैं कि मैं यहां से कह लेता हूं इसको अन्बॉक्स कि उन्हें इसको कट कर दिया है कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि इसके बाद मैं बैक केमरा से आपको बताऊंगा क्या क्या दिविए यहां सबसे पहले यह यूजर मैंगमल दीविए है जैसे कि आप दे सकते हैं इसके बारे में जनकारी दिए गई है किस तरह सीव्ट करना है जो भी मैं इसको रखता हूं सैड में और और बात करें तो इसमें दीविए आपका एड़ॉक्टर और चार्जर आप पे इसको दे सक आपका यह लैप्टॉप मिले देखने को मिलेगा इसमें बॉक्स फार्य हुआती है मैं इसका है तो यह आपका यह लैप्टॉप है इसके सारी विल्ट क्वालिटी और वगरा की टेस्टिंग करने के बाद आप देख सकते हैं यह इसमें से यूजर मैनुवल आपका दिया हुआ है एच्पी इंपोर्टिन प्रड़क्त इंफोर्मेशन इसके बारे में दी हुई है आप यहां से इसको ओपन करेंगे तो इसके तो पढ़ सकते हैं सभी यूजर मैनुवल दिया हुआ है आप इसको पढ़ सकते हैं और सेट अप कर सकते हैं सो यह उसमें करता है मैं इसको साइट करता हूं और यह एच्पी का जो बॉक्स है यहां पर बॉक्स पर आप देख सकते हैं एच्पी का ब्रांडिंग लोगो है आप अगर से बैक साइट बात करें तो यहां पर दिया हुआ है Microsoft Office के बारे में Home and Students इसमें Microsoft का आपको प्रिएंस्टॉल मिल जागा फिर बात करें इसकी configuration के बारे में तो यहां पर configuration का डिटेल दिया हुआ है जिसा कि देख सकते हैं यहां पर HP laptop 14S FQ1089AU AMD Ryzen 3 है आप आप देख सकते हैं 5300U यह सीरीज का है APU और 512GB का आपको SSD मिल जाती है यहां के Solid State Drive और 8GB का आपको DDR फोर रहे मिल जाती है फिर यहां पर Windows 11 आपका है और 14 इंसका डिस्प्लेय है Full HD IPS LED डिस्प्लेय है और 250 निट्स का फिर तीन से लिकाप को यहां पर बैटरी मिल जाती है सो यह है HP 14S FQ1089AV का Configuration जो आपको इस Laptop देखने को मिलेगा अगर सबाइड करें जो इस सैड दी हुई है बैक सैड में पर दी हुई है manufacturing details यह बिल्ड जो बनी हुई है January 2020 की और इसका MRP दिया हुआ है 52,900 रुपीज और यहां पर देखेंगे तो अगेन दिया हुआ है HP का model नमबर और यहां पर Windows 11 इसके बारे में दी हुई है आपको बॉक्स पर कुछ इतना important जनकारी दी हुई है तो मैं इसको रखता हूं सैड में और बॉक्स को साइड में रखने के बाद आप देख सकते हैं उसमें सुझीकला है यह है adapter और charger आपको मिलता है फिर यह फाइनली आपका laptop तो laptop का जो safety के लिए देख सकते हैं आप इसमें किस तरह से cover किया गया है मैं इसको पहले मैं charger adapter को आपको दिखायता हूं सो यह है आपका adapter और यह है charger चार्जर के बारे मैं बात करते हैं तो यह आपका charger है यहाँ पर इसकी details दीवी है 65 watt का यह charger आपका laptop चार्ज करने के लिए दीवी है यह super fast charger है इससे आप अपने laptop के approach one hours के अंदर fully charge कर सकते हैं क्यूंकि इसमें इस laptop में fast charging support है तो आप इससे बहुत ही जल अपने laptop को charge कर सकते हैं तो यह power adapter और यहाँ पर charger का है इसको मैं रखता हूं side में और finally जो हमारा laptop है यह देख सकते हैं यह कुछ इस तरह से है सेफटी के लिए इस तरह से दीवी है काटन में और यह आपका प्लास्टिक में भी उपर से कवर किया गया है इसको finally मैं इसको open कर लता हूं और इसको करता हूं side में finally देख सकते हैं यह है आपका HP का laptop 1089 AU इसको मैं polythene से करता हूं सकते हैं यहां पर tape से seal किया गया है मैं इसे कर लेता हूं open so कुछ इस तरह से देख सकते हैं यह फर्स्ट लोग आपका आपका यह का लैप्टोप आपके इसको देख सकते हैं कितना स्लीम है यह बहुत ही light weight और स्लीम कि लैप्टोफ है यह आप देख सकते हैं जिसा कि कि इसकी इसकी build quality के बात करें तो आप यहां पर आपको ब्रांडिंग मिल जाता है ले लोगो फर्स्ट में इसके बात करें साइड में तो साइड में आपका दिया गया है SSD पोर्ट और यहां पर बैट्टी के लिए जो इंडिकेडर होता है आपका बैट्टी कितनी परसें चार्ज है या जो लोग चार्ज होती है तो यहां पर सो करता है यह चार्जन के लिए दिए हुए है, बैक में आपको बात करें, तो यहां पर बैक में तो कुछ दिखने कोने मिलता है, अबे जल्दी이kay कल सुबह पनवे sustainability लिए इथर बात करें साईड में, तो साएड बात करें, तो यहां पर आपको एरफोन के लिए जैक दिया गया है USB के लिए दिया गया है और आपका यहां पर दो जैक दिया गया है और यहां पर चार्ज करने के लिए दिये हुई है जैक swap यहाँ से सभी का यूज़ कर सकते हैं इसके बाद बात करें हम लोग इसकी first look के बारे में यहाँ पर back side में बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पर यह आपका कुलिंग के लिए जो फैन होती है उसका अस्पेस दिया हुआ है और यहां पर ग्रिप्स दी हुई है यह दे सकते हैं यह ग्रिप्स दी हुई है ताकि अस्पेस बना रहा है और यहां से आपका हावा पास आउट हो सके इसमें जो फैन्स लगी होती है कुलिंग प् पास हो सके सो मैं इसको अब ओपन कर लिता हूं सहीज़े अज़र कर देख सकते हैं मैंने इसको ओपन कर लिया है कि यह आपका कि फर्स्ट लोग आप देख सकते हैं एच्पी जो लैप्टोप यह है कुछ इस तरह से देखने को मिलाएगा आपको यहाँ पर बात करें तो यह आपका कलर में नेच्रूरल सिर्वल दिवी है और यहाँ पर एच्पी का सपोर्ट दिया हूए है आप सपोर्ट के थरूं बात कर सकते हैं hier АçScrosiP नंम्инки है और यहाँ पर सोचल मेडिया का भी support दिया हुआ है आप इसके थूरू connect कर सकते हैं SP का और यहाँ पर touchpad है और यहाँ पर आपका Microsoft include office, home and student के लिए है यहाँ पर दिया हुआ है processor, ryzen, 3 का और यहाँ पर AMD, rideon दिया हुआ ग्राफिक ग्राफिक के बारे में है, यहाँ पर देख सकते हैं इसका keyboard के बारे में और यह आपका display है, इस तरह से इसका display है और इस इसकी details से मैं आपको provide करता हूँ, so यहाँ पर यह adapter और charger है, मैं इसको कर लेता हूँ open और अपने laptop के लगाता हूँ charge में तो मैंने यहाँ charger के थुरू इस laptop को चार्ज में लगा दिया है और यहाँ पर मैं इसके power को on करता हूँ इसके power को मैंने on कर दिया है, यह open हो रही है, जिसे आपके देख सकते हैं, यह HP का open हो चुका है मैं यहाँ से अपना pin डाल लेता हूँ, इसके पाद यह इसका booting system में यह तुरंट open हो जाती है, क्योंकि यह SSD है तो यह बहुत ही जल open हो जाती है, आप देख सकते हैं इसके speed performance को, जिसे के मैंने इसको open किया, यह तुरंट ही open हो गई है, 5 seconds में यह open हो जाती है, approach, so open होने के बाद कुछ इस तरह से आपको first look देखने को मिलेगा, आप windows setup कर लेंगे, तो इस तरह से मिलेगा, इस laptop की सबसे बड़ी जो specification है, वह है इसका backlit keyboard, जी हाँ दोस्तों, इस range में आपको sp provide कर रहा है, backlit keyboard, जीसा कि आप मैं इसको open करके देख अगर से रात में भी work करते हैं, तो आप easily इस पर कर सकते हैं, backlit keyboard इसमें DV है, सबसे बड़ी इसकी, अगर से बात करें, pros की, तो सबसे बड़ा pros इसका यही है, कि इसमें backlit keyboard दिया गया है, इसमें backlit keyboard के साथ साथ, आपको 14H का full HD screen दिया गया है, with IPS display, जीहां दोस्तों, इसमे कोई movie वगरा भी देखते हैं, तो उसमें आप कोई भी, आपको side वगरा देखने को नहीं मिलता है, आप बहुत ही बेहतरीन quality में इसकी picture देख सकते हैं, क्योंकि यह IPS display है, और with backlit light है, यहां से आप इसके light को कम भी कर सकते हैं, और यहां से off भी कर सकते हैं, यहां से on करते है एक बार में इस तरह से open हो जागा आपका यह backlit keyboard, अगर इसके light को कम करना चाहते हैं, एक बार प्रेस करेंगे, तो यह इसके light कम हो जाती है, और finally बार प्रेस करेंगे, तो यह बंद हो जाती है, तो इस तरह से आप इसमें backlit को open कर सकते हैं, बात करें इस laptop के camera का, तो इसमे webcam 720 का दिया गया है, आप यहां से webcam को open करके अपने photography यहां से ले सकते हैं, अगर से आप meeting और रजवाइन करते हैं, online classes करते हैं, तो आप camera कर सकते हैं, उपर में आपको यहां पर camera दिया गया है, इस पर और यहां पर इसका speaker भी दिया गया है, डावल यहां पर जो microphone होती है, य इसे आप online class attend करते हैं, या कोई meeting करते हैं, तो आपको यहां से capture होती है, और यहां पर आपका camera दिया गया है, इसके structure के बार करें, तो यहां पर आपको दो grip दी गई है, जो इसको protection provide करता है, अगर से आप बंद करते हैं इसको, तो यह space बनाई रखती है, और यहां बात करें तो यहां पर आपका speaker दिया गया है, जो dual speaker इसका है, और यहां पर hinges दिया गया है इसका, यह इसका frame है, जो fiber का है, और इसके body के बात करें, तो यह दिया गया है, ऐल्मोनियम का, और जो यह frame है, यह आपका plastic की दी हुई है, यहां पर मैं YouTube open कर लेता हूँ, और आपको देखा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाप पर इटू ओपिन कर रखा है बैकलिट कीबोर्ड जो है उसको ओपिन कर रखा है और मैं यहापर यूटूब पर एक सॉंग चला रहता हूं ताकि आपको एडियो कि लाइटी मिल सकें तू है वही दिल में जिसे अपना कहा तू है जहूं मैं हूँ आपको है जीब तेरे में है सेजा हम मिल जाए अच्छों जैसे का देख सकते हैं इसकी और यह क्या इसको बैक करता हूं यहां से और भी मैं आपको ब्राउज करके देखाता हूं बहुत सरी वेपसाइड हो कि आप देख सकते हैं कि इतनी फास्ट यह वार करती है मैं इसके प्राइश सर्च कर लता हूं फ्लिप कार्ड पर कितना प्राइश है इसका कि आपको अंदाजा मिल जाएगी इसको यहां से मैंने ओपन कर लिया इसको और यहां पर कर लेते हैं अपने कि लैप्टॉप का जो भी पर्चेस के उसका नाम इस पी फॉर्टीन एस वन जिलो एट नाने एए युट तो सो जीसा कि आप दे सकते हैं एच्प राइजन 3 क्वाट कोर फाइब त्री डवल जरी यू एट जीवी फाइट ट्वल जीवी एच्टी विन्डोस इलेवन हों फॉर्टीन एस एफ्क्यू वन जीरो एट नाइन एए यू थीन एंड लाइट ट्व इसका बारें दे सकते हैं कॉन्फिगरेशन यहां पर एमडी राजन 3 कोट कोट पोर्सेसर दिया गया है फोर जीवी आर डिडियार फोर रेम फॉर्टी एड वीड्स विंडोस इलेवन प्रेटिंग सिस्टेम और फाइवेंड ट्वेल जीवी सी एससटी दिया गया है और 35.56 सेंटिमेंटर इनकी फोर्टिंग इसका डिस्प्ले वर्न यह वरांटी है इसका और यहां से प्राइस की बात करें तो 43,940 रुपीस पर मेंसन है तो आप इसको पर्चिस करते हैं यह से इतना रुपीस आपको पैरना होगा ऑफर में है तो आर्व यहां से आपको कम ही मिल जाएगी सो अगर साब करें में बेसे कितना है तो मैं इमाज़ों पर इसका देख लेका हूं कि अभीजों पर प्राइज अड़ीज़ प्राइज आप चेक लड़ेते हैं आपर तो एमेजन पर में सर्च कर लेता हूं इस लेप्टप को एस पी 14 एस यह वाला सो देशा के देख सकते हैं यह यह एमेजन पर लिस्टेड है आपको 42 थाउजन एट एंडेंड नैंटी रुपीज में एस पी 14 एस फ्यूफ जेनेरेशन अमडी राइजन 3 एड़ जीबी रेम फाइफ एंडेट टुएल जीबी असेजडी और यहां पर दिया गया आपका फूल एजडी IPS माइक्रो इस डिस्प्ले है बैक लिट आपका कीबोर्ड है लेक्सा भी है इसमें विंडोस भी है विंडोस इलेवन है फास्ट चार्जिंग भी रैडियोन ग्राफिक 1.46 किलोग्राम का यह है नेश्रॉल सिल्वर कलर इसका है और इसका मोडर नमद दिया ग आप यहां सभी को ब्राउजर ओपन कर सकते हैं एक बार में चला सकते हैं कि इसका प्रोफ़ेंस बहुत ही सही है तो आप को कोई भी दिक्कत होने वाल नहीं है आप इसली सभी काम एक साथ कर सकते हैं मल्टि टास्किंग कर सकते हैं यह इस पर और सभी आपका विवसाइड हो या कुछ भी साइड हो जल्दी ओपन हो जाए करती है जैसक दे सकते हैं कितनी जल्दी इसका लोड़िंग स्पीड है कि सो मैंने लैप्ट को ओपन करके सारे इसकी पीचर्स Edible और प्रफेवरन्थ वगराँ साभी को टेस्ट के वान ने आपको बता दिया है सो अब बात करते हैं इसके प्र manual को बारे में इसमें कि आपको अच्छा या कोई भी खराब देखने मिलता है पहले बात करती है प्रोंस के बारे में तो प्रोंस अगर से कहा जाए इसका तो इसमें पहला है कि बैकलिट कीबोर्ड दिया गया है जिससे आप नायट में भी यूज कर सकते हैं और इस रेंज में वह अभी एच्पी के आप ब्रांडेड लैपटोप में बैकलिट कीबोर्ड मिलना बहुत ही बड़ी बात है इसके बहुत ही बनाता है इस लैपटोप को और जो सेकंड फिंग है ऑफ डिस्प्लेज यहां इसमें डिस्प्लेज भी दिया गया है जिसके थुरू अगर साप कोई कोई मुवी या देखते हैं तो इसमें आपको कोई फीगर में बहुत ही बहzymut ही स्चाय कर सकते हैं ले जा सकते हैं सो यह सभी इसका प्रोज है और वीपार survive Prince actually तो यह super fast charging support करता है अगर आप इसको चार्ज हो जाती है और आप इसको browsing करते हैं simply use करते हैं तो 5 to 6 hour इसको यूज कर सकते हैं तो यह इसमें 14 इंच का डिस्प्ले दिया गया है अगर से आप बड़ी डिस्प्ले के लिए चाहते हैं लेप्टोप तो आपको लिए यह सही नहीं रहा है किसमें 14 इंच ही दी गई है 15 इंच पर आप जा सकते हैं इसमें डिस्पिले आपका कम दी गई है तो अगर आपकी काम है डिस्पिले की तो आप इसको 15S पर जा सकते हैं आपका प्रोज और कौन सो गया इस लैपटोग का सो अब बात करते हैं कि मैंने इस लैपटोग को क्यून बाइग किया है हो तो बीडियो इडिट करने के लिए भी मैं इसको उसको यूज करने वाला हूँ और जो भी अगरा है करने मैं से5 लिए बहूत ही जवर्डそうですね आपको बेश्यक्त करना चाहते हैं इस रेंज में ये वन आप दो लेवल प्रोडक्ट है अभी फिलहाल के लिए कि यह लॉच्छ भी लॉंच है तो ये अभी तक के लिए बहुत ही बहुती ही बहुती है लेपटो फिसको पर्चेश करना चाहते हैं तो डिफिनेटली यू just go where and check out by this link so performance के मामले में यह ही बहुत ही संदार लेप्टोप है आप इसको पर्चेस कर सकते हैं लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है आप बात करते हैं कि मैंने इसको आउनलें या ओफलेंड बाइ किया है तो टूबी ओनेस्ट मैंने इसको पर्चेस करने पर मुझे इतनी रूपी पे करने पड़े हैं अगर से आप आउनलें भी भाय करते हैं तो इतना रूपी उस पर हुई लिस्टेड है बट आई डून्ट थिंग कि जितना समाय इसके साथ मुझे आउफलेंड में मिली है और जो बेनिफिट आउफलेंड मिलत तो अगर से आप आफ लेनंग पर्ष there करते हैं तो बेनिफिट मिलती है और Level में वगर आफ इत हो सब्सक्राइब अर्ण कि करने हैं तो इसके साथ कि देखाते हैं है इसबी कीवोर्ड को यहां सघरी कर सकते ही इसके साथ में यह दे गई है जो मैं आपको दिखाता हूं कि औ है किबोर्ड ट्टिंक की उडिये और है dif परफार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार्फार् अच्छी है यूज करने के बाद इसकी performance कैसी रहती है उस पर भी एक वीडियो बनाऊंगा तो आप उस वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को जड़र सबस्क्राइब करने वह वीडियो आएगी तो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा तो उसके लिए आप इस चैनल को स सब्सक्राइब करके जूड़ जाएं मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स लोट फर वाचिंग इस वीडियो